हेलो दोस्तों, आज हमारे पास ये क्वेश्चन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझिए, ये आपका एग्जाम के लिए पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस क्वेश्चन में डेफिनाइट इंटीग्रेशन का ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं, सारा प्रॉपर्टी लगभग इसमें लग जाएगा। तो चलिए डिस्कस करते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पे क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, integrate log sine x d x और इसका लिमिट है जीरो से पाई बाई टू। तो देखिए डेफिनेट इंटीग्रेशन का एक प्रॉपर्टी रहता है जो हमें ये कहता है अगर लिमिट जीरो से ए है और वही फंक्शन है तो हम लोग उसको ऐसे भी लिख सकते हैं जीरो से a a minus x d x. ये मेरा एक प्रॉपर्टी है डेफिनाइट इंटीग्रेशन का। तो इसी प्रॉपर्टी को अभी हम लोग लगाएंगे इसमें। चलिए तो अप्लाई करते हैं यूजिंग प्रॉपर्टी। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं जीरो से pi by two log sine x के प्लेस पे आप देख सकते हैं इस वाले एक्स के प्लेस पे एक बार हम ए ए लिखेंगे, उसमें से माइनस कर देंगे एक्स को, तो पाई बाई टू एक बार लिखना पड़ेगा, ठीक है, pi by two minus x d x. क्या ये बात समझ में आया? ये वाला प्रॉपर्टी यहाँ पे हम लोग यूज़ कर रहे हैं। तो चलिए अब इसको ज़रा देखते हैं। तो अब ये हो जाएगा हमारा जीरो से pi by two log sine ninety minus theta क्या होता है, नाइन्टी पे पाई बाई टू पे चेंज होता है, साइन चेंज हो जाएगा कॉस में और फर्स्ट क्वाड्रेंट क्वाड्रेंट में जा रहा है प्लस में रहेगा, तो क्या बनेगा log cos x d x. ये बात समझ में आया? तो आप इसको सपोज कर लीजिए ये हमारा आई है, ठीक है, ये इक्वेशन वन मान लेते हैं और ये हमारा जो निकला है हम इसको इक्वेशन टू मान लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको और इसको हम ऐड कर देंगे सिंपली, ठीक है, क्योंकि डेफिनाइट में ऐसा ही हम लोग करते आ रहे हैं। तो adding, adding equation one and equation two, अब हम लोग इसको ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, जब देखिए log, log a log b, तो जब हम लोग इसको ऐड करेंगे, ठीक है, तो लॉग का प्रॉपर्टी रहता है कि log a plus log b को हम लोग लिख सकते हैं लॉग ए इंटू बी। तो यहाँ लॉग ए, यहाँ पे लॉग बी है, तो जब हम इसको एक साथ लिखेंगे तो पाई बाई टू, क्योंकि लिमिट कॉमन है, लिमिट सेम है, तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। तो एक बार लॉग लिखेंगे और मल्टीप्लाई करके लिखेंगे, प्लस में लिखना या मल्टीप्लाई में लिखना बात बराबर रहता है, ये लॉग का प्रॉपर्टी है। तो हम लोग लिख सकते हैं साइन एक्स कॉस एक्स। कैसे लिखे समझ में आया क्या? लॉग ए प्लस बी, इसको और इसको जोड़े हैं, ठीक है, और उसको इस मल्टीप्लाई में लिख सकते हैं, लॉग ए इंटू बी होता है ऐसे, और यहाँ पे डी एक्स। क्या ये बात समझ में आया आपको? इतना करने के बाद इत, यहाँ पे मेरे को मिलेगा टू आई, ठीक है, टू आई मिलेगा और इसको ऐड किए ये मिला। अब देखिएगा ये टू I equal to, इस चीज़ को हम लोग क्या कर रहे हैं, थोड़ा ध्यान दीजिए, pi by two log यहाँ पे एक बार हम लोग टू से इसको मल्टीप्लाई कर दिए, टू से एक बार मल्टीप्लाई कर दिए, two sine x cos x हो गया और डिवाइड कर दिए। देखिए कोई दिक्कत नहीं है, दो से दो कट गया, कुछ नहीं बचेगा। दो रुपया दे के फिर झपिया के छीन लीजिए, तो वही वाला चीज़ यहाँ पे हो रहा है, दो पहले गुना किया डिवाइड कर दिया। अब हम इसको कैसे लिख सकते हैं वो देखिएगा, जीरो से pi by two log two sine x cos x. अभी देखिएगा लॉग का यहाँ पे फिर से प्रॉपर्टी लगा देते हैं, लॉग ए बाई बी है तो हम लिख सकते हैं log a minus log b, और इसका भी लिमिट वगैरह तो सब सेम रहेगा, तो ये हो जाएगा लॉग टू डी एक्स। ये बात समझ में आया क्या? ये जो नीचे में टू था उसको लॉग बी हम बोल सकते हैं और ये माइनस में लिख सकते हैं ऐसे, और लिमिट सेम रहेगा। इतना करने से क्या फ़ायदा हुआ देखिएगा। अब हम इसको लिख सकते हैं जीरो से pi by two log two sine x cos x. आप जानते हैं फार्मूला होता है two sine x cos x का फार्मूला क्या होता है, साइन टू एक्स होता है, होता है कि नहीं होता है? इस वाला चीज़ को हम लोग कुछ नहीं करते हैं, इसका काम अब कुछ नहीं है, ये लॉग बाहर आ जाएगा और डी एक्स का इंटीग्रेशन कर देंगे या लिमिट रख देंगे, तो इसका हमारा टेंशन नहीं है, काम है यहाँ पे मेन। तो इसको हम लोग ऐसे ही लिखते हैं, लास्ट में इसका खेला कर देंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग अब क्या करेंगे, यहाँ पे दिख रहा है साइन टू एक्स, इस टू एक्स को हम मान लीजिए टी पुट कर देते हैं, ठीक है। जब टी इसको पुट करिएगा, इस, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, अब टू एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे, टू आ जाएगा कॉमन, एक्स का डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा और इधर आएगा d t by d x, तो डी एक्स को हम डायरेक्ट यहीं पे मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये हो जाएगा डी टी, या अगर हम डी एक्स लिखे थे तो डी टी बाई टू हो जाएगा। ये बात समझ में आया? तो आप क्या किए, सब्सटीट्यूट कर रहे हैं टू एक्स को, लेकिन जब आप सब्सटीट्यूट करेंगे तो आपको लिमिट भी चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो लिमिट है वो एक्स का लिमिट है, यहाँ पे डी एक्स लिख देते हैं, एक्स का लिमिट है, यहाँ पे हम टी का जब टर्म्स में इसको चेंज कर रहे हैं तो लिमिट भी टी का होना चाहिए। तो अगर हम इसका लिमिट निकल चेंज करेंगे तो when x equal to, जब एक्स जीरो है, एक्स जब जीरो है तो टी कितना मिलेगा, एक्स को जीरो करेंगे तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, टी का वैल्यू भी जीरो मिलेगा। When, when x is equal to pi by two, जब एक्स मेरा पाई बाई टू है तो मेरे को टी कितना मिलेगा, यहाँ पे पाई बाई टू लिखेंगे तो टू टू कट जाएगा, टी का वैल्यू पाई मिलेगा। तो लिमिट मेरा चेंज हो गया। अब हम इसी चीज़ को इसमें रख देते हैं। चलिए, तो यहाँ पे मैं इसके लिख रहा हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ सारा चीज़ एक बार लिख देता हूँ, देखिएगा। जीरो से मेरा पाई बाई टू था question, log sine two x d x minus zero से पाई बाई टू, ये था लॉग टू डी एक्स, ठीक है। अब हम इसमें क्या कर रहे हैं, सब्सटीट्यूट कर रहे हैं और लिमिट भी चेंज हो जाएगा। तो ये जीरो से पाई हो गया, लॉग साइन टू एक्स को तो टी माना है इसलिए साइन टी हो गया, डी टी बाई टू लिखेंगे माइनस, है ना, ये हो गया मेरा माइनस। उसके बाद यहाँ पे आप देखिएगा इसके बाद यहाँ पे जो है उसको सेम लिख देंगे। यहाँ पे जो था उसको हम लोग सेम लिख रहे हैं, इसका काम हम लोग लास्ट में कर सकते हैं। चलिए अब यहाँ पे हम लोग, आपको क्या दिख रहा है, एक प्रॉपर्टी का यूज करेंगे, जीरो से टू ए। देखिए ये जो पाई है ना, इसका मतलब क्या हुआ, ये जीरो से टू ए का जैसा दिख नहीं रहा लेकिन है वही चीज़। देखिए टू ए हम लोग जानते हैं ना, ए का वैल्यू पहले क्या था, पाई बाई टू था, तो जब हम लोग two into pi by two लिखेंगे तो टू ए का फॉर्म आ गया ना, टू ए, तो ये, ये कट रहा तो पाई दिख रहा, तो मतलब पाई को आप ऐसा समझिए ये टू ए का तरह दिख रहा है मेरे को। तो यहाँ पे वही प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे जो हमारा डेफिनेट इंटीग्रेशन का प्रॉपर्टी है, टू ए वाला है ना, जीरो से टू ए रहता है तो क्या होता है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, अगर जीरो से टू ए रहता है और कोई फंक्शन यहाँ पे लिखा हुआ है तो उसको हम लोग क्या लिखते हैं, टू जीरो से ए हो जाएगा और फंक्शन को लिख देंगे। और कंडीशन है अगर if function में टू ए माइनस एक्स करने से फंक्शन ही आ जा रहा है तो अगर जीरो आएगा, कब आएगा जीरो, जब टू ए माइनस एक्स करने पे माइनस एफ एक्स आ जाएगा, तो ये मेरा कंडीशन रहता है। अगर टू ए माइनस एक्स करने से सेम चीज़ आ जा रहा, फंक्शन ही आ जा रहा, तो ये टू ये वाला चीज़ लिख दो, है ना। और अगर ऐसा रखने से ये आ जा, मतलब ये आ जा रहा फंक्शन माइनस नेगेटिव में आ जा रहा तो जीरो लिख दो, ये प्रॉपर्टी है। तो अभी इसी चीज़ को हम लोग यहाँ पे वैल्यू को पुट करेंगे इसी का, तो जीरो से टू ए जब हम लोग रखेंगे, अच्छा उससे पहले यहाँ पे डी टी बाई टू है तो उसको हम लोग बाहर ले लेते हैं इंटीग्रेशन का, और जीरो से टू ए रखने पे क्या होगा, टू जीरो से ये पाई बाई टू बन जाएगा और अंदर में मेरे पास बचेगा लॉग साइन टी। अब आपका मन में एक सवाल आ रहा होगा कि यहाँ पे ये कंडीशन सेटिस्फाई किया क्या जो आप यहाँ पे लिख दिए, देखिए सेटिस्फाई करेगा। टू ए क्या है मेरा, पाई है, यहाँ पे लिख देते हैं, तो लॉग लॉग साइन और यहाँ पे क्या लिखा है, pi minus pi minus x, pi minus x करेंगे। देखिए पाई पे क्या होता है, not change होता है, तो यहाँ पे लॉग लिख दो, not change होता है, आगे कहाँ जा रहा, सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन तो होता है ना, तो यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं होगा, साइन एक्स ही रह जाएगा। बात समझ में आया, इसीलिए यहाँ पे चेंज ऐसा हुआ है, ये वाला हम लोग ये वाला चीज़ लिखे हैं टू जीरो से एफ एक्स, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारा जो दूसरा वाला चीज़ था उसको सेम लिख दो, जीरो से पाई बाई टू, और यहाँ पे था मेरा लॉग टू डी एक्स, ठीक है। अब यहाँ से ये टू और ये टू कैंसिल हो गया और यहाँ पे टू आई चलता आ रहा है, इस बात को मत भूलिएगा, टू आई चलता आ रहा है। अच्छा ये चीज़ अगर आप देखिएगा ना तो मेरा एक डेफिनेट इंटीग्रेशन का एक और प्रॉपर्टी था कि अगर मेरा ए से बी लिमिट रहता है और एफ एक्स डी एक्स का रिस्पेक्ट में उसको इंटीग्रेट करना है तो हम लोग इसको ए से B F T D T भी लिख सकते हैं, है ना। तो ये टी का टर्म्स में है, एक्स का टर्म्स में भी लिख सकते हैं। तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, जीरो से pi by two log sine x, और माइनस में यहाँ पे जो था उसको हम लिखते आ रहे हैं log two. अब यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे क्लियर क्या क्लियर दिख रहा है, जो मेरा क्वेश्चन था वही आ गया। जो मेरा क्वेश्चन यहाँ पे था जीरो से pi by two log sine x d x, वही चीज़ यहाँ भी आ गया, जीरो से pi by two log sine x d x, वही चीज़ आ गया। तो इस पूरा को हम लोग आई मान लेते हैं, ये क्या है, आई है, और इस आई को जब इधर लेके आएंगे तो दो आई से एक आई घट जाएगा, तो क्या बचेगा, I is equal to, यहाँ पे अब इसका इंटीग्रेशन कर, कर देंगे, आंसर आ जाएगा जीरो से pi by two log two d x. चलिए, तो माइनस का माइनस लॉग टू क्या है, कांस्टेंट रहेगा ना, लॉग टू का प्रॉपर वैल्यू होता है, तो लॉग टू को बाहर ले लो, लॉग टू इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाई टू किसका करना है, डी एक्स का करना है। और आप जानते हैं कि डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, डी एक्स का इंटीग्रेशन होता है एक्स, और लिमिट रखेंगे जीरो से पाई बाई टू, तो क्या मिलेगा मेरे को, माइनस का लॉग टू, एक बार इस एक्स में पाई बाई टू रखेंगे तो क्या बनेगा, पाई बाई टू, और जीरो रखेंगे तो कुछ नहीं आएगा, जीरो ही आ जाएगा। तो यही आपका फाइनल आंसर आ गया, minus log two pi by two into में, या आप ऐसे लिख सकते हैं minus pi by two into log two. तो बात एक ही है, ये प्रॉपर इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन था, देख सकते हैं आप।